नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, Vastu consultant, और आप मेरा खास कार्यक्रम देख रहे हैं जिसमें कि मैं आपको बताता हूं उन सब पहलुओं के बारे में जो कि बिल्कुल अनटच्ड हैं, जिसको लोगों ने छुआ नहीं, या ऐसे पहलू जिनके बारे में आपके मन में जिज्ञासाएं बहुत आईं पर जवाब कभी नहीं मिला। किधर सोए पति, किधर सोए पत्नी एक बेड पर। अगर ये जाना चाहते हैं दिशाओं के बारे में तो आप इस वीडियो को देखिए आखिर तक। इसमें मैं आपको बताऊंगा कारण कि कारण क्या होता है, किसको किधर सोना चाहिए और कौन सी जगह उसके लिए कंफर्टेबल होती है हस्बैंड के लिए, कौन सी जगह होती है वाइफ के लिए। जाना चाहते हैं तो चलिए मेरे इस वीडियो पर आखिर तक, आपको बताता हूँ इसके बारे में।
देश विदेश में Dr Anand Bhardwaj एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified vastu consultant. Vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। Dr Anand Bhardwaj यानी वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj और जैसे हमने आपसे कहा था कि आज हम पति पत्नी के बेडरूम के बारे में और सोने के बारे में, स्लीप के बारे में, साउंड स्लीप के बारे में बात करेंगे। आपको पता है कि आधी ज़िंदगी जो है आदमी की सोते सोते निकलती है, आधे समय काम करता है, आधे समय जो है वो सोता है, लेकिन सोते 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 कैसे उसका दिमाग चलता है, कैसे सपने आते हैं, कैसे वो अल्फा स्टेज में चला जाता है और कैसे उसके साथ में रात में घटनाएं घटित होती हैं, कैसा फीलिंग आती है, कौन पावर में आ जाता है पति पत्नी में, कौन वीक चला जाता है, ये सब चीज़ें अगर आप जानना चाहते हैं कि ऊर्जाएं कैसे काम करती हैं वास्तु में, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि साउंड स्लीप अगर आपको लेनी है, बहुत अच्छी नींद आपको लेनी है, तो पहली बात तो ये ध्यान कर लेना कि कभी भी उत्तर दिशा में आपको सिर नहीं करना, नॉर्थ में कभी हेड नहीं करना। अगर आपका प्लॉट घुमा हुआ है, दिशाएं आपकी अगर कोने में गई हुई हैं, जिसे कहते हैं कि हम रोटेट हो गया थोड़ा सा प्लॉट, तो आपका हेड कभी नॉर्थ ईस्ट में ना करें। कोशिश करें कि नॉर्थ वेस्ट में भी आपका हेड ना हो। अब आती है बात पति पत्नी के सोने की। जब पति पत्नी हस्बैंड वाइफ जो है जब इकट्ठे सोते हैं तो बहुत बार ये मन में आता है कि कौन सी जगह पावरफुल, कौन किसको डोमिनेट करेगा, कौन दबाएगा किसको और कौन किसकी बात को जो है अपने ओवर रूल करने की कोशिश करेगा, कौन यस यस करता रहेगा और कौन हो जाएगा डोमिनेटेड। ये सब चीज़ें जो जिज्ञासाएं हमारे मन में साथियों आती हैं, तो आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि हस्बैंड वाइफ जो हमारी कल्चर के हिसाब से, एज के हिसाब से, रिस्पॉन्सिबिलिटी के हिसाब से, हर हिसाब से बहुत सारे कैलकुलेशंस होती हैं, जिसके हिसाब से आम तौर के ऊपर जो घर का मुखिया, जिन्हें जो मैन होता है, जो आदमी होता है, पति होता है, उसको हमेशा स्ट्रॉन्ग जगह पर सोना चाहिए किसी भी बेडरूम में। अगर आप रिश्ता चाहते हैं कि हस्बैंड वाइफ का बहुत अच्छा बना रहे और पत्नी के साथ जो है आपका मन मुटाव ना हो, बहुत अच्छा प्यार आपका बने, तो आपको ये पहलू जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
मैं आपसे शेयर करता हूँ। देखिए, आप देख रहे हैं बोर्ड पर लिखा है किधर सोए पति और किधर सोए पत्नी, दाएं या बाएं, राइट या लेफ्ट। आज इस पर ही मैं चर्चा करने वाला हूं। अब बेडरूम क्या होता है? देखिए, बेडरूम जो हमारा बनता है उसमें आप कैसे बैठते हैं, उठते हैं, कौन किधर बैठता है, किधर सोता है। आप देख रहे हैं हस्बैंड वाइफ दोनों के दोनों एक बेडरूम में हैं और अच्छे अपने बहुत अच्छे मूड में हैं। ऐसे ही मूड आपका बना रहे, आप भी इतने ही प्रसन्न रहें, ये मैं चाहता हूँ। दूसरी बात कि इसी में देखिए, ये भी उसी कपल का एक फोटोग्राफ जिसमें कि बेडरूम के अंदर बहुत अच्छा कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। और बहुत बार तो क्या होता है कि जो सुखी पति पत्नी होते हैं बहुत ज़्यादा सुखी होते हैं, अच्छा प्रेम होता है, कोई उनके घर से जो है झगड़े की आवाज़ें नहीं आती, कहीं जैसी मतलब कलह नहीं होता। उसको देखकर कई बार पड़ोसी जलते भी हैं कि कितना प्यार है उन दोनों को पति पत्नी में। साथियों, आप में भी ऐसी बना रहे, क्योंकि पति और पत्नी दोनों ही गाड़ी के दोनों ही दो पहिए हैं। अगर एक पहिया भी इसमें से पंचर हो गया या वीक पड़ गया या टूट गया या नीचा हो गया या उसने काम करना बंद कर दिया या उसमें ब्रेक लग गए, तो फिर हमारे जीवन की गाड़ी नहीं चलती है। एक अच्छा परिवार तब बनता है, सुखी परिवार तब बनता है हमारा, जबकि दोनों के बीच में, पति पत्नी के बीच में और बच्चों के बीच में भी बहुत अच्छा तालमेल बना रहे। देखिए, सुखी जो परिवार होता है, हस्बैंड वाइफ बहुत अच्छी तरह से रहते हैं, उनके बीच में कभी भी कोई टेंशन नहीं हुआ करती। ऐसे बेडरूम की कल्पना अगर आप करते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। अब जो हमारा बेड बनता है, जो बेडरूम बनता है, आपको पता है कि जो बेडरूम है किसी भी घर के अंदर जो दिशाएं उसकी बनती हैं वो आमतौर पे साउथ वेस्ट में उनको बनाया जाता है। कोई भी बेडरूम, यानी इधर अगर हमारे पास उत्तर दिशा बन जाती है जिसको हम कहते हैं नॉर्थ, तब ये हमारा ईस्ट बन जाएगा, इधर हमारा जो है साउथ हो जाएगा, दक्षिण हो जाएगा, और यहाँ पे हमारा बन जाएगा वेस्ट। और आपको पता है, अगर आप वास्तु के मेरे वीडियोस देखते रहते हैं, बहुत अच्छी जानकारी रखते हैं वास्तु के बारे में, और रखते होंगे, ज़रूर रखते होंगे। जो लोग मेरे साथ चलते हैं, जिन्होंने मेरे तीस चालीस पचास सौ वीडियो देख लिए, उनके मन में कोई भी ऐसी चीज़ धुंधलाहट नहीं होती, उनको पूरी तरह से पता होता है साथियों। तो जो साउथ वेस्ट में बेड बनता है हमारा, साउथ वेस्ट में हमारा जो है बेडरूम बना करता है, मास्टर बेडरूम जिसको कहते हैं हम। तो ऐसे केस में जो बेड पड़ता है वो जनरली इस तरह से डाला जाता है। ये हमारे पास फर्स्ट पोजीशन होती है बेड की। अब जब ये पोजीशन हमारे पास बेड की बनती है तो ऐसे केस में क्या होता है कि ये जगह जो है, देखिए अब किसी भी जगह का ये जो बेडरूम है, इसका ये जो कॉर्नर है ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉर्नर है, स्ट्रॉन्गेस्ट कॉर्नर है हमारा, इसको कहते हैं हम साउथ वेस्ट यानी नैऋत्य कोण। अब आप अपने आप समझ गए होंगे कि ये जो दोनों के दोनों सो रहे हैं, हस्बैंड वाइफ, एक यहाँ एक यहाँ, इनमें से जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एरिया है वो है हमारा साउथ वेस्ट। तो पति को सोना चाहिए लेफ्ट साइड में। अब यहाँ पर ये निकल के आया निष्कर्ष कि यदि आपका सिर साउथ में है और साउथ वेस्ट में सोते हैं या कहीं भी सोते हैं आप, तो आपका जो हस्बैंड है वो लेफ्ट साइड में सोएगा और वाइफ जो है राइट साइड में सोएगी। थोड़ी सी वीकर पोजीशन, ये थोड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन, क्योंकि दोनों में तालमेल बना रहे, एक ने कही दूसरे ने मानी।
ठीक है, तो कहते हैं बड़े बूढ़े कहते हैं दोनों ही बुद्धिमानी। अब एक दूसरा नक्शा बना के आपको बताता हूं मैं कि जो दूसरी पोजीशन होती है किसी भी बेडरूम में हस्बैंड वाइफ के सोने की, उसकी क्या कंडीशन होती है। देखिए, एक पोजीशन मैंने आपसे कहा था कि इसी बेडरूम के अंदर जो है साउथ वेस्ट में, ये साउथ हो गया, दक्षिण हो गया, ये वेस्ट हो गया जिसे हम कहते हैं पश्चिम, उत्तर, और ये हो गया हमारा पूर्व, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये उत्तर दिशा बन जाती है। तो इसमें फर्स्ट पोजीशन मैंने आपको समझाई। सेकंड पोजीशन क्या बन सकती है किसी भी बेडरूम के अंदर? सेकंड पोजीशन साथियों कुछ इस तरह से बनेगी कि बेड जो है हमारा वेस्ट में आएगा। आपसे मैंने कहा कि कभी भी हमारा सिर जो है सोते समय नॉर्थ में, उत्तर दिशा में नहीं रहना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों में, अभी जब हमने साउथ में डाला था बेड तो जो स्ट्रॉन्ग पोजीशन थी वो लेफ्ट साइड में थी। यहाँ पर जब पति पत्नी सोएंगे तो इसमें ये जगह जो है ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है, ये स्ट्रॉन्ग पोजीशन है, क्योंकि ये जो है चला गया हमारा साउथ वेस्ट के ज़्यादा पास आ गया, ज़्यादा नज़दीक आ गया। तो साउथ वेस्ट में आने के कारण यहाँ पे ये हो जाएंगे हमारे, यहाँ पे सोएंगे हस्बैंड यानी पति सोएंगे, और यहाँ पर जो है ये जगह होगी वाइफ के लिए, पत्नी के लिए। आमतौर पे एज में भी छोटी होती हैं, और वैसे भी आपको बताएं कि हमारा जो सोशल सिस्टम है उसके हिसाब से भी ऐसा है। अदरवाइज़ कोई उनमें से ना तो छोटा होता ना बड़ा होता है, ना कोई कमज़ोर होता ना ताकतवर होता है, सबकी शक्ति, सबकी पावर, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबका स्थान बराबर होता है। पर ये हमारा एक सोशल सिस्टम है, हमारा व्यवस्था है जिसमें कि हमें इस तरह से करना पड़ता है। एक और पोजीशन बन सकती है हमारे बेडरूम में हस्बैंड वाइफ के सोने के लिए। वो थर्ड पोजीशन क्या बनती है कि जो बेड है, इस बेड को हमने डाल दिया ईस्ट में, मतलब हेड जो है पूरब में आ गया। जब पूरब में हेड आएगा तो जैसे हमने बताया कि जो साउथ वेस्ट होता है, जिसको हम कहते हैं नैऋत्य कोण, साउथ वेस्ट दक्षिण पश्चिम नैऋत्य कोण सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होता है। तो अब आप अपने आप सोचिए कि अगर यहाँ पे हस्बैंड वाइफ सोचेंगे तो सोते हैं तो ये जगह जो है ज़्यादा स्ट्रांग बन जाती है, ये जगह ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और ये थोड़ी सी कम स्ट्रॉन्ग है। तो जो हस्बैंड आएगा, हस्बैंड को यहाँ पे सोना है, पति को यहाँ सोना है, इसमें पति को यहाँ सोना है। जब साउथ में हमारा बेड था तब पति को लेफ्ट में सोना था, यानी जब ईस्ट में सिर है आपका, साउथ वेस्ट में बेडरूम है, तो हस्बैंड जो है वो लेफ्ट में सोएगा। जब वेस्ट में हमारा हेड होगा तो हस्बैंड राइट में सोएगा, और जब यहाँ पर वेस्ट में, जब साउथ में हेड होगा तो हस्बैंड को सोना होगा लेफ्ट साइड में। नॉर्थ में तो कभी भी हम किसी का बेड नहीं डालते साथियों, अवॉइड करते हैं कि ना डालें। अगर आपका मजबूरी में कहीं आपको ऐसा हो गया है कि आपको जो है मजबूरी में साउथ वेस्ट में बेड डालना पड़ गया है, तब उसको ठीक करने का जो आसान तरीका होता है वो भी आपको बता देता हूं मैं कि उस केस में आपने क्या करना है कि सपोज़ कि आपका यहाँ पर बेडरूम है, साउथ वेस्ट में, यहीं पर बेडरूम तो वहीं बनाएंगे, साउथ वेस्ट में होना चाहिए हस्बैंड वाइफ का। अगर गलती से या किसी मजबूरी में अगर आपको अपना हेड नॉर्थ में करना पड़ता है, ऐसा बहुत बार नॉर्थ वेस्ट के रूम में भी होता है। आप मेरे जब ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको याद आ रहा होगा, आप में से भी बहुत से लोगों के घर पे ऐसे बेडरूम बनता है, इधर दरवाज़ा होता है तो नॉर्थ में सिर करना पड़ जाता है। अगर ऐसा करना पड़ जाए, फिर से कर रहा हूँ, पहली बात तो नहीं करना चाहिए, करना पड़ जाए तो बड़ा आसान तरीका होता है साथियों। रात को जब आप सोते हैं अपने बेड के ऊपर, तो सोने से पहले, नाइट में सोने से पहले उठा के अपने सरहाने को आप इधर कर लें, उठा के सरहाने को साउथ में कर लें। बहुत आसान तरीका। बेड को नहीं छेड़ना, बेडरूम नहीं तोड़ना आपने, बेड को नहीं हटाना है, परेशान नहीं होना है, वहम नहीं करना आपने। बहुत आसान तरीका। और ऐसे करने में आप चाहें तो पीछे जो ना अपने हेड के पीछे भी थोड़ा सा बोर्ड खड़ा करा करवा सकते हैं इसे कारपेंटर से, ताकि आपका सरहाना या तकिया सोते समय नीचे ना गिरे। वैसे भी आपको बताएं, मैंने बहुत से कपल ऐसे देखे हैं, सुना है मैंने और देखे भी, बताते रहते हैं कि उनका जो है, जो फ़ैन होता है ना, जो पंखा होता है, वो आमतौर पर सेंटर में होता है, तो जब मौसम बदलता है वैसे भी उठा के अपना सिर दूसरी साइड में कर लिया करते हैं। अब अगर आपका बेड, मान लेता हूँ अगर आपका बेड ईस्ट में या वेस्ट में होता है और सरहाने को आप जाए ईस्ट वेस्ट करते हैं तो कोई अंतर नहीं पड़ता, लेकिन अगर यही कंडीशन अगर आप साउथ में हेड करके सोते हैं और पंखे के कारण अगर नॉर्थ में आप हेड करते हैं तो वो अच्छा नहीं होता। एक बात और बता दूं मैं आपको, इतना सीरियस नहीं है नॉर्थ में हेड करना जितना हमने शोर मचा रखा है। कभी कभी हमने ऐसा देखा लोगों को बहुत बार नॉर्थ में हेड करने के बाद उनको साउंड स्लीप आती है। गहराई है, सुपर माइक्रो, और इसमें अर्थ की पोजीशन कैसी है, मैग्नेट कैसे बनता है हमारा, और कहाँ पे ग्रेविटेशनल कैसे फोर्स कैसे काम करता है, इस पर जब एनालिसिस करते हैं तो ऐसा पता चलता है कि इतना गंभीर असर नहीं पड़ता नॉर्थ में सिर करने पर जितना कि हम लोगों ने कहा हुआ है। क्योंकि हमारा जो इंडिया है, जो भारत है हमारा, ये आपको बता देता हूँ कि हमारा जो इंडिया है ना, ये हम लोग जो है ना, हम रहते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। ये हमारी भूमि है, सेंटर में भूमध्य रेखा और कर्क रेखा और मकर रेखा आपने पढ़ी होगी, ठीक है। अर्थ हमारी कुछ इस तरह से बनी है और हमारा इंडिया यहाँ पर कहीं है और नॉर्थ पोल बहुत दूर है, तो जो मैग्नेटिक फोर्स काम करता है वो उतना नहीं करता, क्योंकि इंडिया के बाद तिब्बत, उसके बाद चाइना, चाइना के बाद मंगोलिया, मंगोलिया के बाद में रशिया, रशिया के बाद में साइबेरिया। साथियों, नॉर्थ पोल बहुत दूर है, मैग्नेट पे बहुत दूरी है। कोशिश करें कि नॉर्थ में से ना करें, बट अगर आपको साउंड स्लीप आते किसी और कारण से, गहराई है कुछ और, आगे चलते रहेंगे, मैं आपसे शेयर करूंगा ऐसा क्यों होता है, किसी किसी को नॉर्थ में हेड करने के बाद नींद क्यों आती है, मैं आपसे शेयर करूंगा इससे, ठीक है। बट अभी फ़िलहाल बहु जना येन गत्वा गच्छति सो महाजना, जैसे लोग बात करते हैं, जैसे लोग विचार करते हैं, उसके साथ चलना ही समझदारी होती है। अगला वीडियो एक नए टॉपिक पर आएगा और उससे भी आपको बहुत कुछ समझने को मिलेगा।
अगले वीडियो तक वेट करिए। दो दिन के बाद मेरा वीडियो आ जाता है, नया वीडियो आता है, नया नया टॉपिक आता है और मैं बहुत दिल से और बहुत ज़्यादा गहराई से और बहुत डिटेल में समझाता हूँ आपको। कोशिश करता हूँ आपको बहुत अच्छा बताऊँ। अच्छा लगता है तो आप शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें इस चैनल को मेरे, और लाइक करना ना भूलना, क्योंकि लाइक से मुझे मिलता है मोटिवेशन। अगला वीडियो बहुत जल्दी आपके सामने आने वाला है दो दिन के बाद। तब तक के लिए दें मुझे परमिशन। धन्यवाद। Thank you and take care.